आगे बढ़ते एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आज 36 गड़ के दौरे पर रहेंगे जहां बिलासपुर में वो बीजपी की परिवर्तन यात्रा का समापन करेंगे और इसके बाद साइंस कॉलर्ज मैदान में चुनावी राली को भी पीम सम्मोधुत करेंगे विधान सभा चुनाव के लिहाज से 25 सीटो वाले बिलासपुर संभाग में पीम मोधी की राली को काफी एहम माना जा रहा है तीन महीने के अंदर पीम मोधी का ये 36 गड़ का दौरा है तो वहीं 5 साल में ये दूसरा मौका है जब प्रधान मंत्री मोधी बिलासपुर का दौरा कर रही है पीम की दौरे को लेकर बिलासपुर में सुरक्षब ववस्था कड़ी कर दी गई है 36 गड़ में चुनावी सरगर्मी के बीच प्रधान मंत्री नरेन मोधी आज BJP कारकरताओं में उत्सा भरेंगे राज में BJP की परिवर्तन रस्यात्रा के समापन पर बिलासपुर में परिवर्तन महासंकल प्रैली को प्रधान मंत्री समबोदित करेंगे बिलासपुर संभाग में पियम मोदी की ये दूसरी चुनावी सभा होगी इससे पहले 14 सितंबर को पियम ने राइगड में चुनावी सभा को संबोधित किया था प्रधान मंतरियास दिल्ली से विशेष विमान की जरिये सुबह पोने 12 बजे उडान भरेंगे दोपेर डेड़ बजे उनका विमान राइपुर एयरपोर्ट पहुँचेगा इसके बाद पियम मोदी सेना के हेलिकॉप्टर से बिलासपुर के साइंस कॉलेज मेदान में जाएंगे इसके बाद दोपेर ढ़ाई बजे पियम मोदी बिजेपी की परिवर्तन यातरा को समाप्त करते हुए लोगों से समवात करेंगे 12 सितंबर को दंतेवाड़ा से और 15 सितंबर को जश्पुर से बिजेपी की परिवर्तन यातरा शुरू हुई थी इन दोनों यात्रा के दौरान 83 स्वागत सभा, 4 रोड़शो और कईज़ चाहें पर।